देश में 2014 में सबका साथ सबका विकास के नए संकल्प का आवान किया था इस संकल्प में राजस्थान ने बहुत बड़ी भूमी का निभाई है आप याद कीजिए 2014 से पहले देश में क्या स्थिती थी पूरे देश में जनतार प्रस्टाचार के विरद सडक पर उत्री हुई थी बड़े बड़े शहरों में आए दिन आतं की हमले होते थे कॉंग्रेस सरकार सीमा पर सडके बनाने से भी डरती थी महिलाओं के विरूत अपराद चरम पर थे प्रदान मंत्री के उपर सूपर पावर थी कॉंग्रेस सरकार रिमोट कंट्रोल से चल रही थी निर्णय होते नहीं थे नीतियां चौपड थी निवेशक निरास्ते युवाओं के सामने अंदकार था जनता से वोट लेकर कॉंग्रेस जनता को ही कोस रही बाई और भेनों गोड निरासा के इसी माहोल को 2014 में आपने एक बोट से विकास के विश्वास में बदल दिया आज देखिए पूरी दुनिया में भारत का यश्गान हो रहा है आज दुनिया के बड़े बड़े एक्सपर्ट ये बोल रहे हैं कि भारत अती गरीबी को अती गरीबी को समाप्त करने के बहुत नीकट है